कि हीरा ग्रिफाइट किसका अप्रूप होता है कारवन का अप्रूप होता है कारवन नहीं होता है कारवन का अप्रूप है किसका अप्रूप है कारवन का हीरा ग्रिफाइट किसका अप्रूप है कारवन का हीरा ग्रिफाइट जो कारवन का अप्रूप है लेगन कारवन नहीं ह होता है ही डागे रफाइड के किसमें कारवन नहीं होता है ही रा में होता नहीं है कारवन में होता नहीं है ठीक भला गिरफाइड नहीं होता है तो इन में से कोई नहीं होगा ठीक कारवन किसमें नहीं होता है तो ये हीरा में नहीं होता है कोईला में भी नहीं होता है ठीक है हीरा गिरफाइट जो है आपका कारवन का अपरूप है लेकिन कारवन होता नहीं है कारवन का अपरूप है लेकिन कारवन होता नहीं है हीरा गिरफाइट में इसे प्रकास प्रावर्तित करने की इसकी योगता होती है इसमें क्या होती है प्रकास प्रावर्तित करने की योगता होती है हाँ होती है विद्धुत का सुचालक नहीं होता है हीरा क्या होता है प्रकास प्रावर्तित करने की योगता होती है प्रकास प्रावर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर काटने में या फी चट्टानों को भेदने में भी हीरे का पर्योग किया जाता हैं कौन सा मूलतत्व है मूलतत्व मनें ओरिजिनल्टत्व है तो हीरा आपका क्या है मूलतत्व है मूलतत्व कौन है आपका हीरा जमीन से पाई आता है मूलतत्व कौन है हीरा मूलतत्व यानि ओर्जिन एलिमेंट कौन है हीरा है ओर्जिन एलिमेंट कौन है हीरा मूल एलिमेंट कौन है आपका हीरा मोलता तुप कौन है हीरा कारवन का सुधरूप क्या होता है हीरा गिरफाइड होता है कारवन का सुधरूप कौन होता है सुधरूप बोलाए न कारवन का सुधरूप है आपका कौन हीरा कारवन का सुधरूप है हीरा लेकिन कारवन होता नहीं है और ये कारवन का अपरूप है, सबसे सक्त कौन होता है, हीरा, सबसे सक्त होता है कौन हीरा, सबसे ठोज कौन होता है, सबसे हट कौन होता है, हीरा, प्लाटिनम के तुलना में भी हट होता है, हीरे के समन्द में कैरट क्या होता है, भार होता है, हीरे के समंद में carrot क्या होता है यह कौन सा कारवन का एक रूप नहीं है कारवन का रूप नहीं होगा हेमाटाइट नहीं होगा कारवन का एक रूप नहीं है कौन हेमाटाइट कारवन का एक रूप नहीं है कौन हेमाटाइट कारवन का अपरूप कौन हेमाटाइट है कारवन का एक रूप नहीं है कौन हेमाटाइट है करवन का एक रूप नहीं है कौन हेमा टाइट है बाकि करवन का रूप है का जल ग्रिफाइट चारकोल já क्या है करवन का रूप है कौन सा विधूत तथा इसमा का अच्छा सुचालक है ग्रे फाइट होगा कौन होगा ग्रेफाइट होगा विधूत वा उसमा दोनों का अच्छा सुचालक है कौन ग्रेफाइट हीरा ग्रेफाइट क्या कार्वन का अपरूप है किसको पैंसिलों में परियुक्त किया जती है ग्रेफाइट का किसको पैंसिल का यूच किया जता ग्रेफाइट का ओके बलकी करन के लिए परियोग करते गंधक के साथ गरम करना सुच्छ सेल की धनात्मक छर कैसी होती है ग्रेफाइट की सुच्छ सेल की धनात्मक छर होती कैसी ग्रेफाइट की सुखसेल की धनात्मक छहरे होती है सुखसेल की धनात्मक छहरे क्या होती है कौन अच्छा सनेख है ऐब एघ्ड री एक ऊच्छ ने है कौन होता ग्रमिट चूरान चाहलेत रुश्यज से अहे को हुआना अच्छ ने है कॉन होता कि होता है विर्व 場प Mission कि क्या होता है कॉन होता है कॉन जैक होता कारवं अही रắm ये क्या है आपका कानव बलगे हाव क्वैर्थ आपका कारवन न्यू tr इस रीक्टर में पृयोग क्ये जाने वह न भी मनेत किस ढ़्म निकुलिए के क्वान कारी कौ्ण करता कौन करता सो लिभट करता पडा क्वेक्व निकुलियर्म में रीयक्टर डिनलेक्टर वे करता है ग्रफाइट का चूरन निकलियर रियक्टर में ग्रफाइट का चूरन है जो बिमंदा कारी करता है अच्छा सनेहक भी होता है ग्रफाइट चूरन जो होता है एक अच्छा सनेहक माना जाता है यूरेनियम का चूरन अथी निकलियर में किया जाता है ठीक है जब कि विवन्दी रूप में गर्फाइट चूरन का यूज कै grep रेडियो कारबन डेटिंग से जीवासव की रेडियो कारबन डेटिंग है रेडियो कारबन डेटिंग रेडियो कारबन डेटिंग से किसका निर्धान क्या जाता है जीवासव की आयू का रेडियो कारबन डेटिंग से किसका निर्धान क्या जाता है जीवासव की आयू का ले है और रेडियो प्रफन डितिंग से जिवाश्भा की आयोँ याद करते रिड्यो प्रफटाउ से रेडियो कारवन डेटिंग से जो सी फोटिन का यूच किया जाता है कच्ची चीनी को रंग भीहिन करने है तो किया जाता है किसका एनिमल चारकोल का एनिमल चारकोल का परयोग हो तो कच्ची चीनी को रंग भीहिन करना है तो एनिमल चारकोल का एनिमल चारकोल एनिमल चारकोल होगा ठीके एनिमल चार्कोल का पड़ियोग हो तो कच्ची चीनी को रंग भीहिन करना तो किसका पड़ियोग करना होगा एनिमल चार्कुल का कच्ची चीनी को रंग भीहिन करना है तो किसको यूच करना होगा है एनिमल चार्कुल का रग्त तब्त कारवन पर जल वास पर भाहित करने पर क्या प्राप्ट होता है जल गैस प्रवाहित करते हैं तो क्या निकलता है जल गैस निकलता है जल गैस निकलता है जबकि लाल तक्त लोहे पर जल बास प्रवाहित करते हैं तो जल गैस निकलता है प्रवाहित करते हैं प्रवाहित करते है जल गैस निकलता है वह तत्व जिसमें सबसे अधिक सिंखलन गुन पाई आती है किसमें पाई आता है सबसे अधिक कारवन कारवन में सबसे ज़्यादा सिंखला गुन किसमें पाजाती है हीरे का जवाहरात के रूप में उपयोग उसके किस गुन पर निर्वा करता है हीरे का जवाहरात के रूप में उपयोग इसके किस गुन पर निर्वा करता है अबिदूत का कुछ अलग होता है ये हीरे ये अधी कट होड़ता भी होता है लेकिन जवाहरात के रूप कारण क्या अपवर्तनांग है कारवो रेंडम किसका दूसरा नाम है कारवो रेंडम किसका सिलिकन करवाइट का करवो रेंडम किसका दूसरा नाम है सिलिकन करवाइट का करवो रेंडम दूसरा नाम है सिलिकन कर्वाइट का दुसा नाम कार्वोरेंडम किस का नाम है कारबोरेंडम किसका नाम है सिलिकन करवाइट का कारबोरेंडम किसका नाम है सिलिकन करवाइट का कारबोरेंडम किसका नाम है सिलिकन करवाइट का कोईले के निमने प्रकारों में से की एक में से इस प्रकारों के अपिक्छा अधिक प्रतीसत अंत कारबन होता है देखें मुलाहन कर से रख ओके तो मुलाहं कौन कर्भन के सबसंडा कर्वन होता है मुलाहम कौन होता है कोईला का सुरुवाती रूप पीठ होता है किसको भूरा कोईला कहा जाता है लिगनाइट को भूरा कोईला किसे कहते हैं एंथरा साइट में सबसे यादा कारवन होता है कारवन किसे होता है एंथरा साइट है के लिए या मुलाइम कोईला के नाम से कौन है पतारें दोस्तों मुलाइम कोईला कлам और Мुलाइम कोईला कौन है मुलाइम कॉला ने हैं बीटुमिनस कोईला को मुलाइम कोईल और का सबसे ज़्यादर कारवण न होता है क्वेम कोईला का सुरुखाती दТा-चतर एन्थिरा साइट में sबसे ज़्यादर कारवं किसमेں होता है सबस्यादा करवन किसमे होता है कोईला का एंतरा साइट में बिटुमनेस जो आपका मुलायम कोईला है मुलायम कोईला या सामानने कोईला कोईला निर्मान की आरंबी कवस्ता कौन है पीट है कोईला निर्मान की आरंबी कवस्ता ये पीट होता है आरंबी का वस्ता कौन होता है पीट होता है कोईला निर्वान की आरंबी का वस्ता कौन होता है पीट होता है सबस्यादा कारवन किसमे होता है एंथरा साइट में फिर मुलाइम कोईला कौन होता है बितुमीनस कोईला, बितुमीनस कोईला जो मुलाइम कोईला होता है, लगनैट कोईला हरा कोईला होता है okay अब प्यट कोईला निर्वान के आळामबी कवशथा है कोईला की निर्वान के आळामबी कवश कलाता है क्या दाता है कि शामानने कोईला या मुलाइम कोईला सामानने कोईला कोईला बीटुमनेस कोईला को कते हैं और मुलाइम कोईला किसे कते हैं बीटुमनेस कोईला को मुलाइम कोईला किसे कते हैं बीटुमनेस कोईला को सबस्यादा करवन किसमें होता है एंधरसाइट में सबस्यादा करवन का ड्रावान का मातरा सब्सक्राइब कंदर को उच्छ कोटी का है उच्छ कोटी का कौन होता है एंत्रासाइट अब भूरा कोईला क्या है भूरा कोईला लिगनाइट का लाएगा लिगनाइट का लाता है भूरा कोईला पीट जो होता है का कोईला का आरंबी का वस्था होता है बिटुनमेंस कोईला जो मुलाइम कोईला हो कॉला होता है कौन बायु पर दूसक सरवाधि खानी कार ये कार्बन मोन ओक्साय जो आपका सबसे ज़्यादा बाई पर दूसक होता क्या है ये किसे निकलता है बहाणों से निकलता है गारियों से कॉन बायू को सबसे अधिक प्रदूसित करता है कौन सबसे ज़्यादा बायू को सबसे ज़्यादा परदूसित करेगा कार्बन मोनो ऑक्साइड बायू को सबसे ज़्यादा परदूसित कौन करता कार्बन मोनो ऑक्साइड बायू को सबसे ज़्यादा परदूसित कार्बन मोनो ऑक्साइड है कार्बन मोनो ऑक्साइड भी सा किसे करता है का रख्त की ऑक्सीजन को वहन करने की च्छमता उसे उसे परवाइद करती है रख्त में जो ऑक्सीजन होता है उसे परवाइद करती है रख्त में ऑक्सीजन होता है उसे परवाइद करती है रख्त में ऑक्सीजन वहन करने की च्छमता को परवाइद करता है कारब होते हैं नीली जबाराइट साथ जलता है नीली जवाला नीली जवालाइट से जलने वर गास कौन उताहिご लिए नीली जोलें के साथ जलने व Лवाला गयस कौन होता है निमरेखित में से कौन सा वायू परत का धीक सिक्रिता से रख्त के कि मोगोमीन में घुब जाता आए कारभान मोन भूबट में घुब ग्वल जाता है कि मोगमीन न बहुत तागमोली से मिल जाता immense करभण मोनोखसायड रक्त के हिमोग्लों तुलंध मिल जाता गेस कौन कार्वन मोनोखसायड जो वहनों से निकलता है ओके का नियो भी साक्ता पहुंचाता है कारवन डाय ऑकसाईड की मातरा कितना है जी रोपाइंट जी रोठीपर antagon बा-ई-मेे कारवन रएपक एक वा 留言 about न मात्रा को वाईyum सुखाना ही तो प्रकास अंसलेशन कर эфф conditioning कर dlh जाता है जिसे कार्वन डायीक्साइट की मात्रा क्या हुआ है कि द्याय में से कौन से उसने परकास त्वेसन पर किया के के लिए आवशक है कारवन डायोक्साइड आवशक है कारवन डायोक्साइड प्रकास संसलेशन के लिए आवशक कौन है कारवन डायोक्साइड अकारवन मोनोक्साइड जो ही मोकुलों ने तुरंत घूल करके भी साकता पैदा करती है रक्त में ओके कौन सी गैस प्रकास संसले संसलेशन से कारवन डायोकसाइट गैस कम होती है परकास संसलेशन से क्या होती है कारवन डायोकसाइट गैस कम होती है ओके कारवन डायोकसाइट की मात्रा कितना है कारवन डायोकसाइट की मात्रा कितना है 0.03 परसेंट है ओके बायो मंदल में कारवन डायोकसाइट की मात्रा क पाओधे द्वारा कौन से उपयाती है कर्बन डाई औक साइड में कितना होती है 0.30 परसेंट के प्रकास संसीलेशन में अत्याविस्यक है करव tomarane टाल कि मातरा घटाना थो प्रकास संसीलेशन करवाना हो गा से और रात को पेर के नीचे सुने किसलह नहीं दे आती है क्यों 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 करवंट डाय ओकसाइड चाहisen होता हैulin का रिलेज होता है कारवन डाय ऑक्साइड जल से विक्रिया करके क्या बनाती है देखे कारवन डाय ऑक्साइड हो गया प्लस जल से विक्रिया करके कारवोजेलिक एसीड बनाए कारवोनिक अमल बनाए कारवोनिक बोला नीक ठीक है मीक नहीं नीक कारवोनिक अमल बनाता है कारवन डाय ऑक्साइ कारवनिक अमल कौन बनाता है कारवन डाय उक्साइड जल से विक्रिया करके कारवनिक अमल बनाता है कारवन डाय उक्साइड जल से विक्रिया करके क्या बनाता है कारवन निक अमल कारवनिक अमल बनाता है कारवन डाय उक्साइड जल से विक्रिया करके कारवनिक अमल बनाता ह आग बुझाने के लिए परियोक्त कौन सा गैस होता है कारबन डाय ओक्साइड आग बुझाने के लिए कारबन डाय ओक्साइड परियोक्त क्या जता है ओके आग बुझाने के लिए परियोक्त गैस कौन होता है कारबन डाय ओक्साइड होता है किसकी उपस्ते का चूने का पानी वायू में रखने पर दूदिया हो जाता है कारण चूने का पानी अगर वायू में रखेंगे चूने का पानी है वायू में रखेंगे तब पानी क्या हो या दूदिया रंग पकर लेगा तो किसके कारण होता है कारण दूदिया हो ज किसकी उपस्तिति की कार्म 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 किस कार्बन डाय ओक्साइड है फिकारन दुदिया हो जाता है चुने का पानी वायू में रखते है चुने का पानी क्या रखेंगे तब क्या हो जाएगा दुदिया हो जाएगा कि ओके